इस कागज में देश के कुछ ऐसे लोगों के नाम हैं जो बहुत ही बड़े और नामचीन हैं और यही लोग हमें हमारी मन्जिल तक पहुँचाएंगे पर क्यों? इनकी कमजोरी के कारण इन्हें सिर्फ एक चीज से प्यार है पुरानी आठ मगर इन लोगों में से किसी ने हमारे साथ दोका किया या गद्दारी की तो तो हमारे वो साथे के इस दिन काम आएंगे जो हमारे लिए जान भी दे सकते हैं पुरानी आएंगे जाएंगे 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 जाए कर दो कर दो कर दो काण कर दो कि आचिकि जल्दी अखिश कि आडी हो गाया विद ने खिले आओ फोब कर दो की त्रॉ और्षम कें यह रखता हमको यह मतलब मूल दो बहुत निकल गए लग lounge तेहां, प्रूच को नदी जिए सरा है षिज्टेजेए, प्ली एफ पैशने वो प्रूच नहीं ओगा देया को कुछ नहीं होगा तेले विसे कहीछ प्रूच कहा चुका है वो विज्दे अफरी को ली डिवी तिया रगा इस भॉब बांब व्लास्ट समझ दिने आत्रा इसका और हॉस्पिल का नाता कब टोटेगा वेसे अभीजित ने इस ब्लास्ट रुआ केसे है पता निसा है अचानक एक धमा का वार मेरी आपके सामने उसकी कार के धच्छी उड़े इस प्लास का संबंद उस औरत की मौत से जिसे अमने टी सीपी चितरोले क की आफिस के बाहर देखा था चितरोले साब के साब मीटिंगे बाद दिमा गूम जाता है था सरा काम की बात में वे ऐसे टॉंट मारते हैं कि जी करता है कि इस्तिफा लिखे उनके पूंपे मारतों आई ये बात तो है कर जो भी हो उनके आफिस के जाए बड़े अची है सर, आमनों व्यक्सी आईए, मैं गाड़े लिखा रहाता है नीज़े, एगा मारम, क्या हो रहा है आपको? आपको तबी दोगी है? मैं, क्या हो क्या रहा है आपको? क्या, उस बैग मापकी दवाई है? क्या रहा है, क्या है क्या हिए इसके तो सांस बंदोने लगी है गजन इसे असवक आरखने है तुन पर अब लड़की पेजरी ठीक हो जाए और तो अच्छा है उसके पस कोई आइडेन्टिफिकेशन दे जिसके जरेम उसके गर्वन तो इनफार्म कर सके अरे डॉडर साब इसे लड़की आपने लाने में देर करतें इस टे क्या हमने तो पूरी कोशिश की थी मगर अर ऐसे पीशन को अपने पास कोई दवाई वग़र रहनी चाहिए ना तो हमें कोई दवाई मिली और नहीं उनके पास वे अस्तमा पाम था नहीं अधिन अधिन एंधिन उसे कोई बिमारी ही नहीं थी तो फिर उसे इंटरनल पॉईज़निग वा था उसकी बौड़ी में अढ और इसी वज़े से उसकी मौत होगी थी. इंटर्नल पॉइजोनीं, जहरला केमिकल, कि ये खुन का मामला तो नहीं है? तया किस हालत के सिम्हेदार वही लड़की है, सार. पर सर, वह लड़की तो मर चुकी है, पर तया सर कि हालत के सिम्हेदार, वह कैसे? आप हम झाऊ, पर शेयत की सिम्हेदार, कि ये उसी तो नहीं है? ये इस लड़की के शरीर पे इस बापा डिटरुटर मिला? ये ये ये, टरुटरर के वेना बांग फाटेगा तो नहीं है? फाटेगा, सचिन, फाटेगा. त다면, आपसा, वारगा, प्रीज. मैं पहले से शाथ था, ये श्यायदा ऐसे कुछ होने वाला है, अजयात. सर, कौन सीथार काटो? एक मोनेट. इल्लाव बाला काटो, समाल के. एक मोनेट. थैंक गॉड, सही वक्त पर इस मुसीबत से हम बच गए. अब समझ में आरा है, सर. कोई भी इस लड़की को पैशाने के लिए सामने क्यों नहीं आरा था? ये लड़की को ये मामुली लड़की नहीं है, सर. एक मानव बांब ती, इसका नाजाने क्या मिशन था? दया, जिसने भी एमानव बांब बनाया, उसका मिशन पूरा नहीं हुआ है. हमने नाकाम कर दिया उसे, उसके मिशन में. लेकिने फिर से बांब बनवाएगा, दूसरा बांब बनवाएगा. सर, ये मिशन है कौन? इसका तभी पता चलेगा जब हमें ये पता चलेगा, कि ये लड़की कौन थे? हाँ सचेन, बताओ. अच्छा? लेकिन ठेक से बता किया तमने? उस लड़की के गुम्षोदा होने के रिपोर्ट किसी भी पोली स्टेशन में ही लिखाए गई? आँ, मानो बॉम की वो. देखो सचेन, ऐसे कोई सामने आएगा नहीं. उसकी फोटो सारे अखबार, इंटरनेट, निउस चैनल, सब जगा भिजवा दो. कोई तो पैचानेगा. नहीं, तुम यह करो फिर मैं बताता हूं आगे क्या करना है? क्या बाई? आइस टी पीनी थी क्या? गरम चाय को बरब जैसा ठंडा कर रहे हो यार पहले बता देते? अब, कुछ सोच रहा था. क्या? क्या सोच रहा? मुझे लगता है कि वो लड़की मुझ से कुछ कहना चाहती ती कहना चाहती थी? क्या क्या कहना चाहती थी? पतानी यार, वो बार बार अपने बेडे के तरफ इ droplets, मुझे लगा के शहाएद बैग में उसकी दौईया होगी. ठाहर लेकिन वो बीमार कहा देए उसके मौत तो बॉं। जहर से बॉगी है ना? वही तो अगर इसके बैग में उसके दवाएय नहीं थी तो फिर वो बारबार बैग के तरफ इशारख क्यो कर रही थी? वो सकता है बैग में उसके गैंग के बारे में को इनफॉमेशन हो तो बैग है ने तुमेरे बास हाँ गाड़ी मैं चलो लेके आदे तारीके जी है ठीक है बात कर लो बाग लेके आदो हम एलो हाँ तारीके जी पुत जी हता है एगाँ को तारीके एगए औिर डारीकेश को बारे पारे ठीको सा करता है ने व करता है तारी को तारीके पिति जाने पर हमला उस बैग की वजे से ही वाया है। असर, देख लिया उगा उस बैग के अंदर क्या है। मजरमों के ले खत्रा बन गया तो… रजाने से लिए उस बैग में असा क्या होगा? जो उन लोगोंने तया असर पर हर्मा कर दिया। जलिवी गाड़ी का एक-एक पूर्जा चेक करने को सारूंके को, कोई नो कोई बड़ा चक्कर है, कोई नो कोई बहुत बढ़ा चक्कर है। डोर सब, कैसा है थे? अब चुपती हुए, डोर्कर सब, बताइए ना, देख कहता है। डोर्कर साब, क्या होगा अदाय सर को? वो ठीक तो हो जाएगे ना? अब कुछ बोलिये सर। देखिए हमने उनकी जान तो बचा लिया है, लेकिन इस समय वो कोमा में है। अब कर दो दो जाते हैं। और उने कभ होश आएगा कि कहना बहुत मुश्किल है। भुश कब तर गाएगा क्या मतलब है, डोक्टर साहा? हाँ, क्या मतलब है? क्या कहना चाहते हैं? देखिए ऐसे देखिए में कभी कभी पेशन को एक दो दिन में भी होश आ जाता है, अब कभी कभी सानों लग जाता है। कुछ नहीं होगा तअ में नहीं होगा एगा। कोच नहीं होंगा कुछ नहीं होगा दैयक कुछ नहीं होगा कम दया एक भुपवाइटर एफवाइटर सेड जितेगा इस बार भी जितेगा वो हमारा अंदाज़ा सही निकला सर् जया की कार में जिस बॉम का इस्तेमाल किया गया था वो ऑक्सिडाइजिंग सॉल से बना था काफी हलका बॉम था क्या हो सर्, कोई खास पार? हम? हाँ हाँ से, में हो जानती तहरीख का है का है," यह एक लकडी का तुख्ड़ा और यह लगडी का तुखड़ा बहुत ती अच्छी क्वालिटी का है मगर मिला काँ यह लगडी का तुखड़ा लेदर बैग के इस जले हुए तुखड़े परसे वो लेदर बैग जो उस लड़की के पास था देखो यहार साल नखे काफी पॉलिष लगता है यह लखडी का टुक रहा है यह बस और ऐसी पॉलिष किसी अच्छी वारनिष से या सकती है वारनिष से अच्छा और बाम के बारे में और क्या बता चला सब ठीक वैसा ही बाम था जैसे की उस लड़की के शडीर में मिला था लो इंटेंसिटी का ऑक्सिदाइजिंग सॉल्ट से बना ऑक्सिदाइजिंग सॉल्ट्स लगता है मुझरिम इस तरह के बाम्स बनाने में एक्सपर्ट है सर एक बार वो मुझर में मुझर में हाथ लग जाए तो जो उसने देया सर के साथ किया है मैं उसका पूरा है साब लोगा तरह को पता चल गया था कि उस लड़की के परस में क्या है इसलिए उरुक डर गए कि ये पाथ हमें भी पता चल जाएगे दया के जरी है इसलिए ये सब गुआ है मुस दया आप कैसा है लट रहा है दया लट रहा है सर उनके लेकिन मुझे पूरा यकीन है कि जीच जाएगा दया जीच जाएगा इसी पीज़र के ओफिस के लिए यही रास्ता जाता है वो लड़की भी इसी तरफ से आय थे चलके पूछता है शाद किसी ने देखा हूँ भाई साब आपने इस लड़की को यहां देखा है नहीं मैंने तो नहीं देखा पुन मजल आप माई पर तभ करे कोंद सी तो अब जरीप निए फेला कि यह उसी तो इस्टतिंक नि मोड़ आ यह तखहाँ पार वर्ञहिता निया डेख यह सी जनकी टैंट्छ we इसके साथ कोई और एण टा? नहीं सब बिलकुल अकेली थी. लाजाव रे женщा हुआ एख हुआ बाएख लाजाव रे którychा हुआ थी यह तो साफ और बेएस्ट्राइब चुश ईसम जपा हुआ हुए बशालते नहींमेल है हाव सर Straw. आईए, कहाँ बैठना पसंद करेंगे, सराफ। जिस काम के लिए हम आए हैं, वो खड़े रहकर भी हो सकता है। मैं कुछ समझा नहीं, सर। C.I.D. C.I.D.? जी, इस फोटो को गोर से देखिया, बुधवार को दोपहर तीन बज़े के करीब, ये लड़की आपके रेस्टोंट में आई थी? हाँ, सर, आई तो थी, पर ये तो जी हाँ, ये तो, जी हाँ, ये मर चुकी है, ओ माइ गॉड़, और आप लोग इसके खूनी को ढूंते धूंते यहां तक आपाँचे, पूनी तक पाँचने के लिए कब कहा सुराग मिल जाए, ये कोई नहीं बता सकता, अरे अन्राग, ज जी सर, जरा इदर आना, सर उस दिन टेबल नमबर टू पर इस ही की जूटी थी सर, क्या हो सर, ये लोग से एडी से हैं, और इनके सवालों का सही से जवाब देना, इस लड़की की मौत होगी, मौत? जी हां मौत, इस लड़की की वार में कुछ जानते हैं आप? ये लड़क गूट टै और हैट पहना हुआ था, दोनों ने आपस में क्या बात की, कुछ सुना तुमने? नहीं सर, पर उस आदमी के हावभाव से इसा लग रहा था, जैसे की उस लड़की को डांट रहो, डांट रहो? ये सर, और उस आदमी ने एक घड़ी भी दी मैडम को हाफ में पह जब लगा था और हैट अपने चुपा ले रहाथा इस रेस्टर्न में सीचि टीवी डीवी कैमरा त हुगा ही नहीं सर, कमाल है रिस्ट्रूंट में स्विमिंग पूल है, सीचिटीवी कैमरा नहीं, अच्छ उन्होंने पेमें कैसे की थी, काट से, कैश की दीओ था सर, क्या हाधए तर भी उखण सर लिता है भूह जो है जो अर्ची आज पर सेख्डों इन्सानों की उंग्लियों के निशान हो गे फिर उस आदमी और उस लड़की कि उंग्लियों की नेशान कौन से उंगे यह कैसे पता चलेगा सर क्यों नहीं पता चलेगा निखेल जरूर पता चलेगा तो बॉंब बनाने ओला अतंक वादी है उसके उंगलियों के निशान तो हमारे क्रिमिलल डाटाबेस में होंगी अभी पता जल जाएगा सर अस्परेंट से वो घड़ी मिल गई है इस जायद देख इस घड़ी को बस रज़त का अंधाजा एकदम सही है दरसल यह घड़ी ही डेटरमेटर है यह यह देख रहा हो यह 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 तो घड़ी का पूर्जा लगता नहीं क्योंकि पूरी घड़ी स्टील की है और यह सिर्फ विये चाबी पीतल की हम और यह चाबी ही डेटरनेटर है माइगाड सिर्फ पहले इस आदमी ने उस लड़की को मानो बॉम बना है फिर दया सर्पेम ला किया अब ना जाने यह अगला बॉम कहा रखने वाला है सचेन अगला बॉम प्लाइन करने से पहली यह तीतर हमारे पिंजरे में होना चाहि है लेकिन बस यह पता चला है कि पिछले दो सालों में यह पांच बॉम ब्लास कर चुका है आदमी देश के अलग अलग है अच्छा पिछले दो सालों में पांच बॉम ब्लास कर चुका है और अब चट्टा ब्लास करने जा रहा है अब ना कोई बॉम ब्लास्ट ने देंगे हम, किसी भी मासूम की जान नहीं जाएगी अब ये घडी, ये डेटोनेटर ही हमें ले जाएगी उसके पास, उस आतंकवादी के पास सर वो घडी गगण नाम के अदमी के है, जो विहार नगर मेर रहता है विहार मेर तो फिर चलो उसके घर अप लोग है कॉन? देखे हम लोग C.I.D. से हैंगे C.I.D. से? यहां C.I.D. से हैंगे गगण हर में हैं ये लोग कोन है माँ? बट्टा ये लोग C.I.D. से हैं तुम से मिलना चाहते हैं देखो गगण हमारे सवालों का हमें सही सही जवाब चाहिए सही सही जवाब समझे है क्या काम करते हो? वो ज्वाला जोड़ पे पावाजी का बाग्ला है साब मेरा कितने पैसे कमा लेते हो महीने में? यही कोई 6-7 जार पे महीना 6-7 जार रुपिया महीना सुन लिया माजी आपका बेटा महीना 6-7 जार रुपिय कमाता है मगर घड़ी खरीता है देड़ लाख रुपिय की देड़ लाख? हाँ, देड़ लाख की गड़ी है ना किस गड़ी की बात करने आप लोग? इस गड़ी की इस गड़ी की बाद कर रहा है, समझें? क्यों, Gagan? कुछ याद आरा है, इस गड़ी को तेख कर? लेकिन आप ये सारे सवालात मेरे बेटे से क्यों पुछ रहे हैं? क्योंकि ये कोई मामुली गड़ी नहीं, माजी? कोई खास गड़ी है, ये खास गड़ी, एक बाउम का डेटोनेटर है. बाउम? जी हाँ, बाउम. इस पर ये जो चाबी है ना, उसके दबाने से बाउम प्लास्ट हो सकता है. क्यों कागण? माजी, आपका बेटा गगण गलत लोगों से मिला हुआ है. ये जूट है माज, ये घड़ी तो मैं किसी और के लिए खरिगता था, वो एक घड़ी खरिदने पर मुझे बीस हजार रुपर देता था, मगर मुझे नहीं मालूम था, वो इन घड़ी का इस्तेमाल गलत काम के लिए करते हैं. तो अपना दिमाग लगाना चाहिए था, कोई एक खड़ी खरीदने के लिए तुम्हें पीस हजार रुपर क्यों देगा? साहब, साहब मेरा बिटा निर्दो से, अब इसे माफ कर दीजिये. गगन निर्दोश है या नहीं यह तो पता चली जाएगा. लिकिन बता, ये लोग, कैसे मिले तुम्हें? वो लोग मेरे दुकान पर भावाजी खाने आयते साहब. उन लोग ने कहा, क्या मेरे काम करना चाहता हूँ? मैंने सुचा इसी बाना में कुछ पैसे कामा लोगा साहब. अभी का मिलेंगे? पता नहीं साहब. जब उनको जरूरत होती है, ये फोन करके खुदी संपर कर लेत कराई है, पर माल उसको अबधी चाहिए. पांच करोड का माल? तुमने पता किया वो किस गयंका है? नहीं, बॉस ये तु मैंने पूछा ही नहीं. पेवकूफ, हमारे इस धंदे में किसी पर भरोसा नहीं किया जा सकता. तुम्हारी इस मालदार पार्टी पे मुझे शक हो र हमरे तलाश ही लेते हैं तुम हम इधर पे डील करने को आया है, तुमको क्या लगता है? हम जेबे गन लेके गूपते हैं? तुम सोचता है कि जेब में जेब में आठ डालेगा और इस गन डिकालेगा है? माँ भाई, नाम क्या है तुमारा? डोगा. इस तरह का बॉम यहाला न? का फकाण सूब लोगा है, तुम को तुमारा इसाना कि है कहीं आओी लाएो है, तुमारा पारी शचया है कि जित तुमारा, दुमारा जब चाहिए! और अजा और आजां परान। आजान। सरहां से नेकल गाजी है से। कोई बात नहीं कि शालीन भागग गया है लेकिन कब तक और कहां तक भागेगा। आप साहब। मैं उस सालिन का खास आजमी। उसका राइट हैंड। दया की गाड़ी में वो बंप शालिन नहीं रखवाया था साहब। लोगों को मानव मों पी वहीं बनाता है साहब। इस फोटो देखो। क्या जयनते हो से लडगी के बारे कि तुम। यह साला लेक के पास रळा घर में रहती थी साहब। बस इसका हलाबा मुझे कुछ नहीं पता साहब। साला लेक के पास वाला गर। जाना पड़ेगा वाह पर। जी कहिए। जो बिलना चाहते हैं, तो उनसे के CID आईए. जी आईए. साप, CID आईए. CID? तुम जा. जी कहिए? अब तरण है, इस गर के मालिक. जी नहीं, मैं सुकेतु. तरण जी तो वो अस्ट्रले मेरेते हैं. मैं इस गर की डेख़ाल करता हूँ. और ये बागी की लोग होन हैं? ये सारे किरायदार हैं. ये दोनों कालेटा है। और ये तिनों कॉल संचर में काम करता है। अब तरण पाँच लोग? लिकन हमने तो सुना था yiह पर... छे किरायदार हैं? ते चट्टा किरायदार कह कहां हैं? कई दिख नहीं रहा है सर, शायद आपने गलत सुना होगा सुकेतों जी को मिला कर हम यहाँ छे लोग ही रहते हैं अच्छा, अच्छा, हमने गलत सुना क्या नाम है आपका? मोना सर तो भिर मोना जी, त्यान से सुनिये सी आईडी कभी गलत नहीं सुनती समझे आप छटी किरायदार ये है नाम कोयल कुछ यादा है? ये, ये तो हाँ, मर चुकी है ये मागर, कैसे? इसका जवाब तुम लोग दोगे पता, कोयल एक मानव बम क्यों बनी? कोयल मानव बम थी? बस, बस करो एना तक अचुपचा पता क्यों छुपा रहे हो तुम लोग हमसे? कोयल के बारे में बताओ जल्ली सर, हम कुछ नहीं छुपा रहे हैं हम बेगुना हैं, सर बेगुना लोग छूट नहीं बोलते हैं सचीन, सब को प्यूरो ली चलो प्रूचा प्रूचा रुक्ये, सर मैं आपको बताती हूँ के सच क्या है सर, पास दिन पहले राग डेड़ बजे यह आवाज कैसी? कोयल यह क्या क्या तुमने? कौन था यह? इसकी तो? नाफसी नहीं चल रही है यह? मठ चुका है हे भगवान, कोयल तुम्हें खूण कर दिया अब क्या होगा? लेगे, मैंने इसे जान मुझ के नहीं मारा यह इंसान हमारे घर पर चोरी करने कुझा था और मैंने इसे देख लिया और मुझ पर हमलग करने रगया और मैंने अपनी आद पर रख्षए करने के लिए इस पर गोली चला थी अइसे कैसे कोली चला थी तुमने गन दिखा कर से डरा भी तो सकती थी हमें भुला ले थी सब को जितनी जल्दी जल्दी हो गया एको समाजी नहीं आया मचे लेकि तुमारे बास ए गन काँसी आई सुरी सिम्रण पहले तुम लोगों को बताया नी यह गन हमेशा मेरे पास रहती है और सच्ची में इस गन का में बस लाइसन्स भी है सच्ची बोल रही हूँ अब करना क्या है करना क्या है? सब सच सब बताव दिते है नहीं नहीं सिम्र तुम आजमत करो प्लीज देखो C.I.D. मेरे बात भरोसा बिलकुल नहीं करेगी वह लोग मुझे फांती पर चड़ा देंगे कोयल ठीक कहरी है C.I.D. तो क्या सुकेतियू और बाकी के लोगों को भी इसकी बात भरोसा नहीं होगा और बेवज़ए इसके जिन्देगी खराब हो जाएगी और वैसे भी यहाद भी कोई नेक इंसान तो धानी चोर उचक कही था एक काम करते है इस लाश अर्स राज तो किसे ऐसे जिगद अपना देते ही जहांसे सफर को ढूंडना पाई एक खोन पर पर्दा डाला तुम दोनों ने लगता है चोर यहीं जा है सर क्या रिकर सर इस दर्वाजे के इस साइड का कांच जानबूच के तोड़ा के है यह लेकर क्यों दर्वाजे का काच टुटा हुआ है अर दर्वाजे के वाग खुवन पड़ा है भूल गहें साफ करने के लिए बाकी जैसे सब कुछ साफ किया है क्यों चुपचा बताओ कहां पे चुपा के रखी है उस चौर की लाश बताओ जल्ले सर पास की जमीन में काड़के रखी है क्या सजा होगी तुम लोगों को चलो टिकाम हमें कापे घाडिये लाश सानु के क्या चला है तुने ह्या कब साम पूच रहे कि क्या पता चला तु मताने को दॉ達्यार के नहीं कि कुछ पता चला कैण। हम तो दया के तवियत को लेगर परिचाने और तू इस सरह से बर्ताव कर रहा है अरे यार दया की चिंता मुझे भी है इसलिए इस केस में में हर एविडेंस की इतनी बारी किसे जांच करना चाहता हूं ताकि मुझसे कहीं कोई गंती की गुंजाईशी न रहे कोईल ने जो इस चोर को मारा उसके लाज से तुझे क्या पता चला बता यह चला है बता यह चला है बस इस चोर को कोईल ने नहीं मारा क्या लेकिन कोईल के दोस्तों ने तो बताया कि उसने अपनी जान बचाने के लिए इस चोर को गोली मारी थी नहीं रजर, ऐसा नहीं हो सकता, क्योंकि इस चोर पे जो गोली चली है, वो कोयल की गन से नहीं चली, तो क्या फिर इस चोर ने अपनी ही गन से आपको माट लिया, नहीं साचिन, गोली चोर की इस गन से भी नहीं चली, गोली इस चोर की गन से भी नहीं चली, गोली कोयल की गन आदमी भी जरूर था दर्वाजे के पास जो सूखा हुआ खून आप लोगों को मिला है और ना तो इस चोर का है और ना ही कोयल का है कौन है ये तीसरा आदमी आप लोग सीएडी से ना अर आप मिश्चप्तर रण है इस घर के मालिक जी देखा मैंने काया थाना आपकी फ्लाइट के से रही कोई तकलीफ तो नहीं हुई जी नहीं से फ्लाइट में कोई तकलीफ नहीं हुई और यहां आकर जो कुछ भी सुना उसे सुनकर तकलीफ बहुत के यह ब damm Esseक अशूप में अब इस घर में कभी कोई चिरायदा रखोंगा हही और यह लोग भी आज ही इस घर को खाली कर्रहें नै ननने अब तो इस घर से कोई बार नहीं जा सकता जब तक हमारा इन्वेस्टिगेशन पूरा नहीं हुता और आप सब को हमारे साथ फोरें स क्या होगा आपके खून से पता चलेगा कि उस दर्वाजे के माँ जो हमें खून मिला है वो किसका है क्योंकि वो खून ना तो कोयल का है और ना उस चोर का लेकिन यह कैसे हो सकता है ऐसा ही हुआ है वो खून किसी और आदमी का है इस केस में कोई तीसरा आदमी पी शामिल है मत तो पता चली जाएगा दिए ने टेस्ट के बाद तब तक हम देखते हैं वो खून किसका है देखो अच्छी तर इसे देखो तो हमारे नजरों से चुटा है पिछली बार इस बार मिलना चाहिए कोई न कोई सुनाग सब्सक्राइब करें परदार का निकाप वहां पड़ा था हाँ खुन भी लगाया इस पर यह देखो यह कि यहां पर था हो सकता है यह तीसरा आदमी बुना करकि यहां से भागरा होगा तो इस हुक से टक रहा है और उसका खुन नीचे गिर गया तर यह देखे यह सोने की अंगुठी सोने की अंगुठी किसकी है यह सोने की अंगुठी है सर हम तो यह अंगुठी पहली बार देख रहें यह हम मैंसे किसी की भी नहीं यह सर यह दो हर आदमी एक दूसरे को बचाने में लगा हुआ है सच क्या है कोई बताना ही नहीं चाहता चला कोई बात नहीं अगर आप नहीं बताना चाहते तो वो जोहरी बताएगा जिसने यह अंगुठी बनाई है पर जोहरी का नाम है वी जे विराज जुएलर्स सर यह है वो टिक्को जिसकी वंगुठी है देखिल पकड़ उसे जल्दी बागो सर उसे बस मेर एक निएाज जालिए जल्दी निख़ो सर इस बस मेर बागो सर इस बस मेर एक बागो सर इस बस मेर बागो बहुत बड़ी मुसिबत उन्फस चुका हूं। सी आईडी वाले मुस्तक पहुच चुके हैं। तेखो कहा पर है वो। कि रोड़ा टिकूप उसामें। सोरा है। है, होट। सासे तो बंदें इसकी। मोट भी नीली पड़िये। कहीं से किसी ने जहर तो नहीं दिया। किसी ने लगता है जहर उसी से दिया गया है। इसके पास जो पार्सल था बॉक्स वाला तो ढूंडो देखो इस पार्सल को ढूंडो। सब पार्सल तो कहीं नहीं है। लगता है वही आदमी लेके फरार हो गया। देखिए। हम लोग सजी आएडी से हैं। इस आदमी के मौत हुई है। शायद इसका खून हुआ है। हम जानना चाहतेगी इसकी इस बगल वाली सीट पर कौन बैठा था। कोई बता सकता है कोई जानता है। वह तो सार इस सिबस्टॉप में उतर गिया। अदमी यही पर उतर गया। इस्टॉप पर। जाना कहा है बोगे से। वही तो कायब कहा हो गया यह अच्छाना अब तिर ऐसी क्या किंती चीज है उस लपनी के बॉक्स में जिसकी वज़े से एक के बाद एक खून होते जा रहे है। श्रया श्रया तुम गार जाओ मैं दैसर के पास लुकती हूँ नहीं पूर्वी श्रया मैं यहीं रहूँगी श्रया श्रया एसीपीसा का ओर्डर है तुम जाओ और तुमने कुछ खाया? श्रया श्रया मैंने खालिया श्रया श्रया क्या हुआ? श्रया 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 केmäए छह्रत जिए जाओ वुरत, दयासर जल्दी ठीक हो जाये इसलिए? सिर्फ दयासर के लिए नहीं, हमारे पुरी टीम के लिए पुरी टीम के लिए? अगर एसीपी सर को पता चलेगा न तो वो बहुत नाराज होंगे पुर्वी प्लीज, एसीपी सर से कुछ मत कहना तुम भाहराओ, चलो, पुरी, चलो श्या, श्या श्या, यह नड़की श्या, मेरे लिएसे क्यो कर रही हो? एसे कहूं यह श्या, कैसे? श्या श्या, भुम बास्ट, मेरे लिएसे क्योंड़ शजया शजया जिए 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 arrow जिए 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 व है झाल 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 झाल